तो हाई फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे channel Gtech pro hindi में। तो रिसेंटली शायद से आपने मेरा ambrane का जो वाइज ग्लेज smartwatch था उसका अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो देखा होगा। अगर नहीं देखा है तो ऑब्वियसली डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, उधर जाके देख सकते हैं। लेकिन उस वीडियो के पहले मैंने कोई इनिशियल सेटअप या फिर कंप्लीट सेटअप गाइड नहीं डाला था। तो आज इस वीडियो पे मैं जो है इसका कंप्लीट सेटअप गाइड आपको दिखाऊंगा, पूरा वॉक थ्रू दूंगा कि इसके ऐप में जो है क्या-क्या फीचर्स जो है आपको देखने को मिल जाते हैं एंड ये सारे ambrane smartwatches पे ये सेटअप गाइड जो है लागू होता है, ठीक है। लेकिन अभी मेरे पास जैसे कि Ambrane wise glaze smartwatch है जो कि 2000 के अंदर आपको बहुत ही अच्छे अच्छे फीचर्स दे देता है। तो without wasting any more time directly जो है सेटअप को स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन भाई मैं सेटअप को स्टार्ट करने से पहले एक वार्निंग आपको दे देता हूँ। एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि आपको मैं जो है बताना चाहता हूँ कि ये जो ambrane का smartwatch है, एक्चुअली ये ambrane कंपनी जो है इंडियन कंपनी है, लेकिन ये smartwatch सब जो है चाइना से इंपोर्टेड होते हैं। एंड इसका जो ऐप है, जो फ़ोन का ऐप है, उसके ना, उसका नाम है, है वो फिट ऐप, जो मैं अभी इस प्रोनाउंसिएशन दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे। तो वो ऐप भी बेसिकली चाइनीज़ ऐप है। उसमें सारा जो डेटा आप अपने यहाँ डालेंगे, जो सेटअप वगैरह करेंगे, मे बी चाइनीज़ सर्वर पे जा सकता है। इसलिए मैं तो रेकमेंड नहीं करूँगा कि इस ऐप को यूज़ करने के लिए। आप अगर सिंपली बिना ऐप के भी smartwatch को यूज़ करोगे तो चलेगा, लेकिन वो सब जो एक्टिविटी है वो ट्रैकिंग वगैरह आप नहीं कर पाएंगे ऐप के थ्रू, या फिर जो है वॉच फेस जो है चेंज नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए ये सेटअप मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है। एंड फिलहाल अभी सिंपली जो है, है वो फिट ऐप जो जिसे आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड किया है उसको खोल देना है एंड इंटरनेट भी आपका ऑन रखना है। एंड ऐसा एक एग्रीमेंट का इंटरफेस आएगा, इधर से simply scroll down scroll down करके आपको जो है एग्री कर देना है, ठीक है। तो अभी एग्री करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आ रहा है, इधर ब्लूटूथ वगैरह अलाउ करने के लिए मांग रहा है, तो मैं टर्न ऑन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद अभी मैं ब्लूटूथ वगैरह सब कुछ परमिशन अलाउ कर देता हूँ, ठीक है। और सिंपली एक चीज़ का आप ध्यान रखिए, जो भी आपको मांगेगा सब कुछ आपको अलाउ ही करना है। तो साइन इन करना है, अकाउंट बनाना है, इसलिए पहले हमको जो है साइन अप ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, उसके बाद अकाउंट बना के साइन इन वगैरह करना होगा। तो सिंपली मैं अपने मेरा अकाउंट एक क्रिएट कर देता हूँ और, और उसके बाद मैं लॉगिन वगैरह कर देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस पे जाएंगे। तो अभी फिलहाल लॉगिन करने के बाद कुछ ऐसा सा इंटरफेस दिख, दिखा रहा है। तो अभी मैं जो है अलाउ के ऑप्शन पे या फिर टर्न ऑन के ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। एंड इसके बाद कुछ ऐसा सा इंटरफेस आएगा, इधर मैं अलाउ क्लिक कर देता हूँ ताकि नोटिफिकेशन एक्सेस वगैरह इस ऐप को मैं दे सकूँ। तो अलाउ क्लिक करने के बाद कुछ नोटिफिकेशन एक्सेस का ऐसा इंटरफेस जब आएगा, आपको सिंपली जो है वो फिट ऐप है उसको एनेबल कर देना है, ठीक है। तो अभी एक ऐसा इंटरफेस आ रहा है, तो सिंपली इधर से मैं क्या करूंगा ना, जो वार्निंग ऑप्शन आ रहा है उसके ऊपर मैं टैप करके जो है ओके क्लिक कर दूंगा। उसके बाद ये जो है सिंपली एक्सेस हो जाएगा। एंड सिंपली आपको इधर से जो है बैक जाना है। एंड बैक जाने के बाद ये बहुत सारा परमिशन मांग रहा है, तो इसलिए अलाउ मैं कर देता हूँ। एंड अलाउ करने के बाद ये सारा जो भी चीज़ मेरे को मांगेगा मैं साइमल्टेनियसली अलाउ क्लिक कर दूंगा, ताकि ये सब जो है एसएमएस वगैरह एक्सेस करके आपको smartwatch पे दिखा सके।
तो ये तो चीज़ हो गया, अभी लोकेशन एक्सेस मांग रहा है तो इसको भी मैं अलाउ पे क्लिक कर देता हूँ। एंड फिलहाल इधर से जो I know का एक टैब मिल रहा होगा उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। एंड सारा इंटरफेस अभी आपको जो है दिखाई देगा, जो हमारा जैसे कि जो एक्टिविटी कंट्रोल्स वगैरह है, कितना आपने कैलोरीज बर्न किया है, कितना सब कुछ मतलब वॉक वगैरह किया है, कितना किलोमीटर वगैरह वॉक किया है, वो सब कुछ दिखा देगा। एंड फिलहाल इधर से अगर आप देखेंगे तो एक टैब होगा, उसमें जो है सेटअप नाउ का एक ऑप्शन होगा। ये एक्चुअली बैकग्राउंड में रन करने के लिए मांग रहा है तो उसको भी मैं सेटअप नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। एंड सिंपली मैं नीचे स्क्रॉल करके इसको सेटअप डन पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। एंड इधर से सिंपली आपको येस क्लिक करना है। एंड फिलहाल अभी जैसे कि हमने सेटअप कर लिया है तो मैं थोड़ा इंटरफेस आपको दिखा देता हूँ। इंटरफेस कुछ भी नहीं है, सिंपल सा ही है, वही हार्ट रेट आपका कितना है, कैलोरीज वगैरह कितना बर्न हुआ है, सब कुछ दिखा रहा है। इधर नीचे वर्कआउट का भी ऑप्शन है, इसमें वर्कआउट रिकॉर्ड्स वगैरह आपने कित, कितना किलोमीटर्स वगैरह रन किया है, कौन कौन से वर्कआउट किया है, सब कुछ इधर दिखा देगा। इधर आपका पर्सनल इन्फो जो आपका नाम वगैरह होगा वो चीज़ आपको दिखा देगा। एंड बाकी डिवाइस को कंट्रोल करने के लिए नीचे एक डिवाइस का ऑप्शन है, उस पर जाते ही आपको कुछ ऐसा सा इंटरफेस दिखेगा। इधर से सारे अपने वॉच फेसेस वगैरह आप सिलेक्ट करके चेंज वगैरह कर सकते हैं। तो ऐसे सिंपली आपको मोर पे क्लिक करना है और बहुत सारे वॉच फेसेस आपको देखने को इधर मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे अगर आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो इधर आपको कस्टम वॉच फेसेस सेट करने का भी ऑप्शन जो है दिया गया है। एंड सिंपली नोटिफिकेशन अगर आपको एक्सेस करना है तो इसी ऑप्शन पे क्लिक करके आपको सारा जो ऐप को, ऐप का किसी भी ऐप का आपको नोटिफिकेशंस वगैरह चाहिए उसको टर्न ऑन कर देना है। फिलहाल मैंने ऑलरेडी करके रखा है, लेकिन इधर आपको रिमाइंडर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपका अगर बर्थडे रिमाइंडर हो या फिर कोई भी रिमाइंडर हो आप सेट कर सकते हैं, डायरेक्टली आपको जो वॉच पे जो है शो हो जाएगा। बाकी इधर नॉर्मल चीज़ें जैसे कि ड्रिंकिंग रिमाइंडर हो गया, अलार्म सेट करने का ऑप्शन हो गया, सब कुछ इसमें आपको देखने को मिल जाता है। तो इधर वेदर कंट्रोल्स का भी ऑप्शन मिल जाता है। सिंपली इधर जाके आपको परमिशन सब कुछ जो है अलाउ कर देना है ताकि आपका जो लोकल वेदर है वो दिखा देगा। और इधर आपको जो है अपना सिटी भी जो है सेट करना है, ठीक है। बाकी इधर आपको फाइंड माई वॉच का भी ऑप्शन मिल जाता है। सिंपली उसके ऊपर क्लिक करके आपको स्टार्ट स्टार्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद इधर जो है आपका वॉच वाइब्रेट वगैरह होगा और आपका वॉच अगर कहीं पे खो गया है या फिर गुम हो गया है या फिर किधर आपने रख दिया है तो आपको वाइब्रेशन से जो है पता चल जाएगा। तो सिंपली इधर जो है वॉच को स्टॉप करने के लिए इधर से सिंपली आपको स्टॉप ऑप्शन पे क्लिक करना है अगर आपको आपका वॉच जो है आपको मिल गया है, ठीक है। एंड अगर आपको वॉच में जो है पासवर्ड वगैरह सेट करना है तो सिंपली इधर आपको जाना है एंड इधर जो है अपना पासकोड जो है एंटर करना है। एंड कोई भी चार डिजिट का पास पासकोड मैं एंटर कर देता हूँ। एंड इसके बाद मुझे फिर से री एंटर करना है। एंड इससे क्या होगा ना, जो आपके प्राइवेट मैसेजेस वगैरह आपके वॉच पे आ जाते हैं उसको कोई एक्सेस नहीं कर पाएगा। उसको एक्सेस करने से पहले आपके पासवर्ड जो है खोलना होगा, जो कि आपके फ़ोन के अंदर जो है दिखा देगा। अभी मैं एक सैंपल आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरा जो वॉच है उसमें मैं जब भी नोटिफिकेशन या फिर नीचे से कुछ भी स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो ये मुझे पासवर्ड शो कर देता है। अब मैं जब पासवर्ड एंटर करूँगा उसके बाद ही मैं जो है वॉच के अंदर ही जा पाऊँगा। बाकी इस ऐप में और भी तरह तरह के ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। ब्राइटनेस कंट्रोल हो गया, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले कंट्रोल हो गया और बहुत कुछ आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन जितने भी सारे की फीचर्स थे मैंने आपको जो है डिस्कशन करके दिखा दिया है और कैसे सेटअप वगैरह करना है सब कुछ मैंने दिखा दिया है। तो आई होप आपको सारा चीज़ जो है समझ में आ गया होगा। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा और अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को ऑब्वियसली जो है सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thanks for watching this video.